हेलो दोस्तों, अगर आपके iPhone में किसी ऐप का अपडेट आता है तो ऐप स्टोर पर नोटिफिकेशन आ जाती है और रेड कलर के पॉइंट पे वन टू थ्री लिखकर आ जाता है, तो आप मैनुअली जाके ऐप्स अपडेट करते होंगे। लेकिन मैं आपको बताऊंगा ऐसी सेटिंग आपको सेटिंग करनी है, आपका ऐप्स ऑटोमेटिक अपडेट्स होंगे। उसके लिए आपको अपना फ़ोन में सेटिंग ओपन करनी है। सेटिंग ओपन करने के बाद आपको स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको ऐप स्टोर में आना है। ऐप स्टोर में आने के बाद आपको ऑटोमेटिक डाउनलोड्स ये ऑप्शन दिख रहा होगा, ऊपर ऐप होगा, नीचे ऐप अपडेट्स, तो आपको नीचे वाला ऑप्शन इनेबल करना है। अब जब भी किसी ऐप का अपडेट आएगा तो ऑटोमेटिक अपडेट हो जाएगा। लेकिन नीचे आपको ऑप्शन दिख रहा होगा मोबाइल डेटा, अगर ऑटोमेटिक डाउनलोड अगर ये आपका ऑफ है तो आपके ऐप तभी ऑटोमेटिक अपडेट होंगे जब आपका iPhone वाईफाई से कनेक्टेड होगा। अगर आप इसे ऑन कर देते हैं ऑटोमेटिक डाउनलोड्स को तो आपका मोबाइल डेटा खर्च होगा। अगर आपको मोबाइल डेटा की प्रॉब्लम है, आपके में इतना मोबाइल डेटा नहीं रहता है, तो आप इसे ऑफ रखें, ऐसे आपका मोबाइल डेटा कम खर्च होगा। जब भी आप अपना iPhone वाईफाई से कनेक्टेड करेंगे तो आपके ऐप्स ऑटोमेटिक अपडेट हो जाएंगे। लेकिन आपको एक बात का ध्यान रखना है, आपके फ़ोन में लो पावर मोड ऑफ होना चाहिए, तभी ये वर्क करेगा, नहीं तो वर्क नहीं करेगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, जिससे आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you for watching.